पुलिस ने बदमाश के पास से एक तमंचावा चार जिंदा कार्टूस बरामत किये हैं आपको बता दे की बरस्पतिवार देर रातरी जंदपत शामली के कानला पुलिस को मुक्विर द्वारा सूचना मिली की शेत्र के गंगेरू रोड पर बदमाश लूट पाट के रादे से खड़े हैं पुलिस ने मुक्विर द्वारा बताये गए स्तान पर गेरवन दिक करते हुए बदमाशों को ललकारा तो बदमाश ने पुलिस पर फाइरिंग कर दी पुलिस के अनुसार बदमाश के ओपर हक्तेवन उट जैसी कई संगीना प्रादी मामले दर्ज हैं और पुलिस परसासन के ओर से बदमाश के ओपर 25,000 का इनाम भी गोशित है क्राइम इस्टोरी के लिए अपतर परदेश के शामली से समवादाता फुरकान जंग की रिपोर बदमाश के गोले लेगी है जिए पर पहले भी तीन मामले हट्पियाओं के और सारंपुर जन्पर से गैंग्स्र का मुकर्णा और इस गरादाने का प्रयास किया उसके जमीन के फ़र्जी काउजा तियार करवाए और उससा अधर पर उसकी बावन बीगा जमीन पर गबजा पर प्रयास लगाता रहा था इसमें इसके गला मुकदमा पंजीगित हुआ था लगातार वांची चुगरा था जिससे पॉलिस टीम को टिप आफ परापत हुई इसके सूचना मिली तो उस पे इसके प्रयास किया गया तो इसके बदमाशों जो इसके साथ में थे और खुद पुलिस पार्टी पर फाइरिंग की जिसमें आपसी जो क्रैक डाउन हुआ उसमें बदमाश की रफ्तार हुआ घायल अबस्ता है रोक्चारा सेंग है और आगे की जो कारवाई ही है इसके जितने भी पहले गैंग के मेंबर्स रहे हैं उनकी वर्तमास थी थी और मौजूद अबस्ता हलात में कुछ नाम सामने हैं जो इसके साथ में जूर करके काम कर रहे थे हैं उनकी जानकर जटाई जारी है और आगे कारवाई है